स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास पचास हज़ार रुपये हैं तो इससे आप कम से कम टाइम में भी एक करोड़ रुपए का फंड बना सकते हैं। अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं, इसके बाद आपको कोई भी LUMPSUMPSUM की वीडियो देखने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि आप इस प्लान के बारे में समझ के निवेश करके एक करोड़ रुपए तक फंड बना सकते हैं। लेकिन Mutual Funds में आज हम डिस्कस करेंगे पांच बेहतरीन फंड जिसके अंदर आप पचास हज़ार रुपये निवेश कर सकते हैं और कम टाइम में आप एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। दोस्तों mutual fund प्लान के अंदर साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा प्लान में से अगर आप अपने लिए बेस्ट प्लान पिक करते हैं तभी आप एक अच्छा फंड बना सकते हैं। लेकिन सही प्लान कैसे आपको पिक करना है, सारी फंड की डिटेल्स आपको कैसे चेक करनी है, ये सारी ही चीज़ आपको एक एक करके वीडियो में मिलने वाली है, जिससे आप ये पता कर सकें कि किस प्लान के अंदर कितना रिस्क लेकर आप कितने टाइम में एक करोड़ रुपये फंड बना सकते हैं। और ये पांच फंड दोस्तों ऐसे हैं जिनके अंदर आपको बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है। तो दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों पहले फंड जिसकी हम बात करने वाले हैं यह है टाटा का स्मॉल कैप फंड। इस प्लान की अगर हम रिटर्न की बात करते हैं तो दोस्तों ऑल टाइम में इस फंड ने रिटर्न दिया है 27.76% का। सेकंड फंड है हमारे पास निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप फंड और इस फंड का रिटर्न है 26.96%। थर्ड फंड हमारे पास है SBI small cap fund, इस फंड का रिटर्न 25.86% है ऑल टाइम में। फोर्थ फंड है हमारे पास एक्सिस का स्मॉल कैप फंड और इसका रिटर्न है 24.71%। लास्ट यानी फिफ्थ फंड हमारे पास है HDFC का स्मॉल कैप फंड और इसका रिटर्न है 20.69%। दोस्तों ये पांच स्मॉल कैप कैटेगरी के सबसे धाकड़ फंड है और अगर आप इनका रिटर्न देखेंगे तो यहाँ पर इन प्लान के अंदर आपको सारे ही प्लान में 20% से ज़्यादा रिटर्न मिला है और सबसे ज़्यादा रिटर्न है टाटा स्मॉल कैप फंड का। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट Mutual Funds के अंदर किसी भी प्लान के अंदर अगर आप पैसे को निवेश कर रहे हैं तो उसमें आपको सबसे पहले ये देखना है कि यहाँ पर Mutual Funds का पोर्टफोलियो कैसा है। तो एक एक करके हम इन पांचों फंड्स के पोर्टफोलियो को पहले रिव्यू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं टाटा स्मॉल कैप फंड की। दोस्तों यहाँ पर जितना भी पैसा है वो इक्विटी के अंदर निवेश किया गया है 94%। लेकिन अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करें तो इसमें सर्विसेज, फाइनेंशियल सेक्टर, केमिकल और कैपिटल गुड्स के अंदर सबसे ज़्यादा पैसा निवेश किया गया है। और फंड की पोर्टफोलियो में स्टॉक हैं 51 जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। और इसमें टॉप होल्डिंग की हम बात करें तो BSF India, Quess Corp, Gujarat Pipavav port, IDFC और रेडिको खैतान, यानी कि यहाँ पर पोर्टफोलियो दोस्तों काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। इसके बाद सेकंड फंड हमारे पास था निप्पॉन इंडिया का स्मॉल कैप फंड। दोस्तों पोर्टफोलियो के लिहाज से ये फंड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है क्योंकि पोर्टफोलियो के अंदर यहाँ पर जो स्टॉक हैं वो हैं 202 जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें अगर हम टॉप स्टॉक की बात करते हैं तो Tube Investment, HDFC Bank, Voltamp Transformer, Apar Industry और Multi Commodity Exchange of India. लेकिन अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करें तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा पैसा अदर सेक्टर के स्टॉक में 22 परसेंट। इसके अलावा कैपिटल गुड्स, फाइनेंशियल सेक्टर और सर्विसेज के अंदर सबसे ज़्यादा पैसा निवेश किया गया है। इसके बाद दोस्तों थर्ड फंड अगर हम एस पी स्मॉल कैप की बात करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों इस प्लान का पोर्टफोलियो भी काफ़ी बेहतरीन है, क्योंकि फंड के अंदर पोर्टफोलियो में स्टॉक हैं कुल मिलाकर 57 जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। इसमें टॉप होल्डिंग की हम बात करते हैं तो Blue Star, Kalpataru project international, Chalet hotel, Finolex industry, G N T D India limited, यानी कि यहाँ पर भी स्टॉक काफ़ी बेहतरीन है और इनमें पोटेंशियल ग्रोथ भी काफ़ी ज़्यादा है। जबकि इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करें तो सर्विसेज के अंदर सबसे ज़्यादा 17.6 परसेंट पैसा इस फंड का। इसके अलावा financial sector, capital goods, construction, consumer staple और केमिकल सेक्टर के अंदर भी पैसे को निवेश किया गया है। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं अपने फोर्थ फंड की, जो था हमारे पास एक्सिस स्मॉल कैप फंड। दोस्तों ये फंड भी काफ़ी बेहतर है क्योंकि पोर्टफोलियो में कुल मिलाकर 102 स्टॉक शामिल हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। और अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करते हैं, Birla soft, Narayana, bread enterprises, Blue Star, Cholamandalam finance, Krishna holding, CCL product, यानी कि दोस्तों कुल मिलाकर यहाँ पर भी जो पोर्टफोलियो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है जिसमें पैसे को निवेश किया गया है। और इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करें तो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन के अंदर सबसे ज़्यादा 17 परसेंट, इसके अलावा health care, financial sector, technology और केमिकल सेक्टर के अंदर पैसे को निवेश किया गया है। लेकिन दोस्तों अगर बात करते हैं हम अपने fifth fund H D F C small cap fund की, तो इस प्लान का पोर्टफोलियो भी हमें बेहतर नजर आता है क्योंकि फंड के अंदर टोटल कुल मिलाकर होल्डिंग में 79 स्टॉक शामिल हैं। इसमें टॉप होल्डिंग की बात करें तो Sonata software, first source solution, bank of Baroda, e clerk services, Astral DM, the Great Eastern shipping company, Powertech project, यानी कि कुल मिलाकर दोस्तों यहाँ पर 79 स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है। फंड के अंदर सबसे ज़्यादा जो पैसा है वो सर्विसेज सेक्टर के स्टॉकों में निवेश किया गया है। इसके अलावा अदर सेक्टर के stock, financial sector, health care, capital goods और कंस्ट्रक्शन में भी पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों पोर्टफोलियो की बात सबसे इंपॉर्टेंट एक और चीज़ हमें ज़रूर जाननी है कि यहाँ पर फंड के एनएवी का प्राइस कितना है, क्योंकि जितने भी प्लान है उन सब के एनएवी का प्राइस अलग-अलग होता है। और दोस्तों फंड के अंदर यूनिट भी आपको करंट एनएवी के प्राइस से ही यूनिट अलॉट की जाती हैं। और दोस्तों टाटा स्मॉल कैप फंड के एनएवी का प्राइस है थर्टी एट रुपीज़ फिफ्टी टू पैसे। यहाँ पर फंड की रेटिंग फाइव है, फंड साइज छः हज़ार नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपये है। मिनिमम इस फंड में LUMPSUM में आप पाँच हज़ार तक निवेश कर सकते हैं। अगर हम निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप की बात करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों इस प्लान के एनएवी का प्राइस अभी है one hundred sixty six rupees, fund की रेटिंग फोर है, फंड साइज पचास हज़ार चार सौ बाईस करोड़ रुपए है और LUMPSUM में आप पाँच हज़ार तक निवेश कर सकते हैं। अगर हम S B I small cap की बात करते हैं तो यहाँ पर इस फंड की एनएवी का प्राइस है one hundred seventy five rupees, fund की रेटिंग थ्री है, फंड साइज सत्ताईस हज़ार सात सौ उनसठ करोड़ रुपये है। एसआईपी के थ्रू यहाँ पर पाँच सौ रुपये LUMPSUM में पाँच हज़ार तक आप निवेश कर सकते हैं। अगर हम एक्सिस स्मॉल कैप की बात करते हैं तो इस फंड की एनएवी का प्राइस वन हंड्रेड रुपीज़ है, फंड की रेटिंग फाइव है, यहाँ पर दोस्तों फंड साइज बीस हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़ रुपए है और यहाँ पर LUMPSUMPSUM में आप पाँच हज़ार तक निवेश कर सकते हैं। अगर हम H D F C small cap की बात करते हैं तो दोस्तों इस प्लान के एनएवी का प्राइस अभी वन हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ है, फंड की रेटिंग टू है। फंड साइज की बात करें तो यहाँ पर उनतीस हज़ार छः सौ पिचासी करोड़ रुपए का फंड साइज है, यानी यूएम है। और दोस्तों अगर हम सारे फंड के एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो टाटा स्मॉल कैप फंड के एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चा 0.34% का, निप्पॉन इंडिया के अगर हम एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो दोस्तों इस फंड का एक्सपेंस रेशियो है 0.68% का। एसबीआई स्मॉल कैप फंड की बात की जाए तो इस फंड का एक्सपेंस रेशियो है 0.67%। एक्सिस स्मॉल कैप की बात करते हैं तो दोस्तों इस फंड का जो एक्सपेंस रेशियो है वो है 0.52% का। H D F C small cap fund की बात की जाए तो दोस्तों इस फंड का जो एक्सपेंस रेशियो है ये भी कैटेगरी के हिसाब से काफ़ी कम है, 0.67% का। दोस्तों इन पांचों ही फंड के अंदर दो फंड के अंदर LUMPSUMPSUM कर सकते हैं, बल्कि तीन फंड के अंदर अभी LUMPSUMPSUM क्लोज है। आने वाले टाइम में अगर यहाँ पर LUMPSUMPSUM ओपन होता है तो आप निवेश कर पाएंगे। लेकिन अगर हम एक एग्जाम्पल कैलकुलेशन के साथ समझते हैं कि अगर आप पचास हज़ार रुपये निवेश करते हैं यहाँ पर एक्सिस के अंदर और एच डी एफ सी में आप LUMPSUMPSUM कर सकते हैं और इन दोनों का प्लान दोस्तों जो रिटर्न है वो बीस बाईस परसेंट से ज़्यादा है। लेकिन अगर आपको तेईस परसेंट का रिटर्न मिल जाता है, पचास हज़ार रुपये का आप निवेश कर देते हैं सिर्फ पाँच साल के लिए, तो इससे आप एक लाख चालीस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें नब्बे हज़ार का रिटर्न होगा। लेकिन दस साल के अंदर पचास हज़ार रुपये से आप तीन लाख छियानवे हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, तीन लाख छियालीस हज़ार का रिटर्न होगा। पंद्रह साल के अंदर पचास हज़ार का निवेश करके ग्यारह लाख पंद्रह हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, दस लाख पैंसठ हज़ार का रिटर्न होगा। बीस साल के अंदर पचास हज़ार का निवेश करके इकतीस लाख इकतालीस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, तीस लाख इक्यानवे हज़ार का रिटर्न होगा। लेकिन पच्चीस साल के अंदर पचास हज़ार का निवेश करके अट्ठासी लाख बयालीस हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे, सतासी लाख बानवे हज़ार का रिटर्न होगा। लेकिन अगर तीस साल की बात की जाए तो पचास हज़ार का निवेश करके आप दो करोड़ अड़तालीस लाख रुपए का फंड भी बना सकते हैं, यानी कि इसमें दो करोड़ अड़तालीस लाख से ज़्यादा रिटर्न होगा। तो दोस्तों ये पांच बेहतरीन mutual fund प्लान थे जिनके अंदर अगर आप LUMPSUMPSUM में पैसा निवेश करते हैं तो यहाँ से आप एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। लेकिन वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।